और दोस्तों कैसे हो यार सारे, मैं आप सभी को welcome करता हूं आप सभी के favourite YouTube channel JR tutorials में। दोस्तों मेरा नाम है गौरव मुंद्रा और मैं आप सभी को पढ़ाता हूं S P O C M and economics. तो दोस्तों कैसे हो आप सभी, एक बार सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में बताएंगे सर हम लोग एकदम बढ़िया है, कॉलेज लाइफ या स्कूल लाइफ भी एकदम बढ़िया चल रही है, आप सुनाओ, है ना। तो आपको ये दोस्तों कमेंट करना है। बाकी दोस्तों मैं आपको बता दूं आज जो है, आज है इकोनॉमिक्स का दिन और उस इकोनॉमिक्स को भी आज हम टाटा करने वाले, लेकिन टाटा करने के लिए एक साथ नहीं कर देंगे। फिलहाल लेक्चर नंबर वन चल रहा है, ठीक है। लेक्चर नंबर टू में पूरे इकोनॉमिक्स को अपन मतलब बोलते हैं ना दोस्तों, जो अपनी स्टार्ट की थी अपने जर्नी, इतनी मस्त सी जर्नी थी मेरी और आपकी प्यारी से jrtutorials के चैनल पे, अब इसको जो है हम बहुत जल्द एंड करने वाले हैं। ये कहते हुए बड़ा दर्द हो रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, है ना, क्योंकि हमने बहुत कुछ सीखा है ये इतनी प्यारी सी जर्नी में। दोस्तों ये लेक्चर पे तो आपको शेयर कर देना है और लेक्चर नंबर टू में ना आपको बहुत सारे से प्यार भर देना है, इस पे भी भरना ही ऑब्वियसली, वो तो कोई बात नहीं है कहने की, है ना दोस्तों। बाकी देखो यार आज ये जो है इकोनॉमिक्स का लेक्चर है, तो अगर कोई साइंस का बच्चा है जो सिर्फ और सिर्फ नॉलेज के लिए आया है तब तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन सर कहाँ नॉलेज जितना टाइम नहीं, यहाँ पे साइंस का मेरा पोर्शन नहीं हो रहा है, तो ठीक है आप जाके साइंस के लेक्चर जो है देख सकते हो। बाकी मेरे जो प्यारे कॉमर्स के बच्चे हैं या आर्ट्स के बच्चे भी हमारे, आपको पता है दोस्तों इकोनॉमिक्स का लेक्चर देखते हैं, तो आर्ट्स वाले बच्चे पहले तो आपको बहुत ज्यादा प्यार है ना, हम पूरी कोशिश करते हैं आर्ट्स के लेक्चर्स मतलब कैसे तो कैसे बनाएं, प्रोवाइड करें, लेकिन आपको भी पता है पॉसिबल नहीं हो पाता है। जिसमें भी हमने ये सब्जेक्ट पर्टिकुलरली इसलिए पिक किया था मैंने इकोनॉमिक्स, आर्ट्स का भी काम हो जाए, है ना, तो इसके लिए हम लोग ने आर्ट्स तो मतलब सोच के ही रखा था, टेंशन ना लो कि उनके लिए तो इकोनॉमिक्स पढ़ाना ही है, ठीक है। बाकी अब स्टार्ट करें आज का, मजा आएगा। देखो यार दोस्तों बहुत मस्त सा आपका जो इकोनॉमिक्स का बुक है वो ड्राफ्टेड किया है, पहले तो आप ये समझो दोस्तों। देखो यार मुझे एक बात बताओ, एकदम चिल हो जाओ आज। आज का जो लेक्चर होगा ना एकदम आराम से देखना है, एग्जाम के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन तो 200% आएगा और वो यही लेक्चर में आने वाला है, तब मैं आपको बोल दूंगा भाई एकदम सतर्क हो जाओ, अब तो जो हम पढ़ने वाले हैं वो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तब आपको एकदम अटेंटिवली सुनना है। हाँ ऐसे नहीं कि बाकी टाइम अरे छोड़ना क्या बोलता रहता है ये, ऐसा नहीं करना है भाई, तब भी आपको पूरा लेक्चर अच्छे से सुनना है, ठीक है। जब मैं बोलूंगा तब आपको नोट्स बनाने, खैर आज के लिए मैं आपको स्पेशली बोलूंगा नोट्स बनाने को, क्योंकि मैंने भी बनाया ना, आप भी बनाओ। चलो बाकी देखो, आओ लेसन का नाम पढ़ो मेरे साथ, economic planning in India. Lesson number कौन सा है ये? लेसन नंबर टेन है दोस्तों। देखो यार इकोनॉमिक्स का अगर आप इसके सिलेबस को आप अंडरस्टैंड कीजिए पहले तो, ठीक है। जैसे देखो यार दोस्तों अपना जो इकोनॉमिक्स है वो पहले अपने को बताता है इकोनॉमिक्स क्या होता है, जरा बताओ, ये सीखो पहले तो, है ना। फिर दोस्तों हमने कुछ न्यूमेरिकल्स जैसे कुछ सीखे, हमने पॉवर्टी के बारे में कुछ सीखा, हमने एनवायरनमेंट के बारे में सीखा, हमने अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में सीखा, दोस्तों हमने महाराष्ट्र का क्या सिनेरियो चल रहा है इकोनॉमी में वो सीखा। अब दोस्तों हमने ऐसे बहुत सारे कंसेप्ट सीखे, बहुत सारे टॉपिक्स, बहुत सारे लेसन ने हमें एकदम वाइडर सा स्कोप बताया कि एक पूरा देश जो है कैसे चलता है, है ना। हमने सारे एक एक पार्ट को सीखा दोस्तों, हमने बहुत सारे सेक्टर्स को सीखा, हमने इंडस्ट्री सेक्टर, इनफैक्ट दोस्तों हमने स्पोर्ट्स में सिनेरियो क्या होता है उसके बारे में भी थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मिला, हमें हॉस्पिटैलिटी में क्या होता है उसके बारे में मिला, हमें हेल्थ एंड एजुकेशन में भी क्या सीखने को कुछ होता है, हमारी इंडिया जो है उसकी जो इकोनॉमी है वो कुछ करते है कि नहीं, या फिर हमारा जो देश है दोस्तों क्या वो सिर्फ अपने लोग के लिए कहता है कि हम आपके लिए यहाँ पे रोड बनाएंगे, यहाँ कुछ ऐसा करेंगे, हॉस्पिटल्स बनाएंगे, स्कूल्स बनाएंगे, तो क्या अपने देश वाले से वैसी बातचीत करते हैं या सही में ऐसा काम भी करते हैं। ये पूरा इकोनॉमिक्स ने आपको इसका एक सिनेरियो बताया है, एक ग्राफ दिया है, दिया है कि नहीं। वैसे ही दोस्तों आज ये लेसन है ना यार, Economics Planning In India, आज ये बताने वाला है। देखो इंडिया वाले जो है इसमें कुछ ऐसी कमेटी है, इस कमेटी का काम पता है क्या है? सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए सोचना। पूरे इंडिया के ऊपर ये लोग रिसर्च करते हैं, हर एक सेक्टर से एक इंटेलिजेंट, एक एकदम अलग सा ही इंसान आता है जिसका नॉलेज जो है ना आप सोच नहीं सकते वहां तक उसकी नॉलेज है। ये ये कमेटी का एक पार्ट है और ये कमेटी वाले पता है क्या करते हैं, ये देखते हैं अच्छा ये साल हमें इंडिया में क्या क्या करना है सो that हमारे इंडिया का ओवरऑल डेवलपमेंट हो। इसको कहते हैं इकोनॉमिक प्लानिंग। अब दोस्तों इंडिया के बारे में आप सोच रहे हो ना कैसे क्या करना है, प्लानिंग कर रहे हो ना, इंडिया के ऊपर कर रहे हो, तो इसके लिए ये लेसन का नाम है Economics Planning In India. ठीक है, इंट्रोडक्शन बेसिक्स है एकदम, I hope आपको समझ में आया, समझने जैसा कुछ था नहीं, एकदम आसान सा था, लेकिन ये इंट्रोडक्शन जो है बहुत ज्यादा जरूरी था एक लेसन को स्टार्ट करने के लिए। अब पूरा फोकस दोस्तों यहाँ पे। अब पहले तो ये जानो दोस्तों इकोनॉमिक प्लानिंग ये होता क्या है, ये क्या है, ये किस चिड़िया का नाम है। और देखते हैं भाई टाइम बाउंड प्रोग्राम। देखो यार दोस्तों इकोनॉमिक प्लानिंग जो है ये एक टाइम बाउंड प्रोग्राम है, ऐसे नहीं ये इकोनॉमिक, चलो आज तुम्हारा भाई इकोनॉमिक प्लानिंग करेगा पूरे एक दिन के लिए, नहीं ऐसे नहीं। अगर आपने इकोनॉमिक प्लानिंग स्टार्ट कर दी ना तो वो इकोनॉमिक प्लानिंग जो है अब ये चलती जाएगी। एक बार आपने कुछ चीज को स्टार्ट कर दिया तब आप उसको बीच में रोक नहीं सकते, कुछ ऐसी वाली बात है इकोनॉमिक प्लानिंग, और आपको उतने पर्टिकुलर पीरियड में ही कंप्लीट करना है। ठीक है, जैसे आपको देखो आपकी जो कॉलेज वाली मैम या सर होंगे जो कहते होंगे बच्चा ये जो है असाइनमेंट आपको ना यार पूरे के पूरे सेवन डेज के अंदर देना है। अब ये क्या है, ये एक टाइम बाउंड असाइनमेंट है, आप पे टाइम की घड़ी जो है लटका दी गई है, और अगर आपने वो विद इन टाइम नहीं किया तब भाई आपके जो फाइव मार्क्स है बोलेंगे वो काट देंगे, या फिर टू टाइम्स लिख के आओ, पनिशमेंट्स वगैरह देंगे, है ना, वही बात हो गई। तो अपनी जो प्लानिंग एंड इकोनॉमिक की ये भी कुछ टाइम बाउंड है, program to achieve a certain objectives. यहाँ पे ध्यान दो, आप इकोनॉमिक प्लानिंग क्यों करते हो? ऐसे ही मन किया बस करने का, चलो इंडिया का नक्शा देखता हूँ क्या क्या डेवलप करना है सोचता हूँ, पर आपको चलो आपने पूरी प्लानिंग तो कर ली, पर आप कर क्यों रहे हो? मुझे पता आप कर क्यों रहे हो। बच्चा कह रहे सर क्यों कर क्यों रहा हूँ, मतलब पता नहीं सर। जैसे आपको पता है अपन कुछ बच्चों को पूछते अच्छा आप कौन से क्लास में हो? सर मैं इलेवेंथ में हूँ। अच्छा आपने इलेवेंथ में कॉमर्स क्यों लिया? बच्चा कहता है मैं कॉमर्स क्यों लिया, कॉमर्स क्यों लिया पता नहीं सर, बस ले लिया, मन किया तो ले लिया। ऐसे नहीं ना, आपके दिमाग में कुछ ऑब्जेक्टिव होगा। कुछ बच्चे कह रहे सर मैंने तो सोच के रखा था सीए करना है, सीएस करना है, लॉयर बनूंगा, बड़ा सा एमबीए करना है, तो मेरा तो फिक्स था एकदम। तो ये क्या थी, ये आपकी ऑब्जेक्टिव थी। तो दोस्तों इकोनॉमिक प्लानिंग जब इंडिया पे अपन करते हैं ना तभी अपने दिमाग में कुछ ऑब्जेक्टिव होता है।
कि यहाँ पे ये जो एक गांव है छोटा सा, है ना, बहुत छोटा सा गांव है, इसको हमें अभी डेवलप करने का, यहाँ पे रोड्स भी नहीं है सही सी। तो जो इकोनॉमिक प्लानिंग में जो बड़े बड़े लोग बैठे हैं ना, वो गांव को देखेंगे, अच्छा यहाँ पे डेवलपमेंट की जरूरत है, ठीक है चलो भाई इनका नाम लिखो। इकोनॉमिक जब अपन प्लानिंग करेंगे इंडिया की, तब इनका नाम जो है हम लिखेंगे और वहां पे कुछ ऑब्जेक्टिव क्रिएट करेंगे हम कि ये जो गांव है ना, यहाँ पे एक ही हॉस्पिटल है, कोई बात नहीं, साल भर के एंड तक यहाँ पे दो से तीन हॉस्पिटल हमें बनाना ही है। अब ये जो बनाना ही है, ये क्या है दोस्तों, objective with the help of available resource. Resource भी तो लगेंगे ना। ऐसा देखो, समझिए अपना देश है, ठीक है, ये एक देश है अपना, अपना देश तो बहुत बड़ा है, ये स्क्रीन भी कम पड़ जाएगा भाई देश बनाने के लिए अपना। अब ये जो है ये अपना इंडिया है, इंडिया का एक छोटा सा पार्ट है, ठीक है, ये अपना महाराष्ट्र है। अब दोस्तों मैं महाराष्ट्र में सोचता हूँ, ये जो मुंबई है ना, यहाँ पे मैं एक बहुत बड़ी सी, मतलब क्या बनाऊं बताओ आप मुझे, क्या बनाऊं? बच्चा कह रहा है सर जो इच्छा है आपकी बना दो, हमें क्या। चलो मैं एक बात करता हूं, मैं एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल बनाऊंगा जो पूरे एक मुंबई को ही कवर कर लेगा, ठीक है। चलो मैंने ऐसा सोचा कि एक इतना बड़ा हॉस्पिटल बनाऊंगा जहां पे हर कोई आ सकता है, फ्री में कर सकता है, जो करना है करो भाई, एक मतलब मस्त सी बिल्डिंग बना दूंगा। मैंने सोच के रखा है कि हॉस्पिटल बनाऊंगा जेआर हॉस्पिटल के नाम से, बहुत पैसा तुम्हारे भाई पे। लेकिन दोस्तों बनाने के लिए हॉस्पिटल मेरे को बनाना है तो मेरे क्या ऐसे टच करने से हॉस्पिटल बन जाएगा या मेरे ऐसे लिखने से हॉस्पिटल बन जाएगा? नहीं ना, उसके लिए मुझे क्या क्या लगेगा? पैसे लगेंगे सर, पहली बात तो उतने लेबर्स लगेंगे, टेक्नोलॉजीज लगेगी, थोड़ा सा समय भी लगेगा। ऐसा नहीं ना हॉस्पिटल बनाओ चलो एक दिन में बन गया, क्या बन सकता है कि नहीं? नहीं। तो ये सब क्या है दोस्तों, ये सब है मेरे रिसोर्सेज। मेरे पास कुछ सामान भी तो होना चाहिए ना, मैं किसी के पास ऐसे जाके वादे तो नहीं कर सकता कि भाई तू टेंशन मत ले, इलेवेंथ तो, तो हो गया है कंप्लीट, लेकिन इलेवेंथ के बाद मैं अपनी जो है सीएस की पढ़ाई, सीए का पढ़ाई तो अभी से ही करवाता हूँ। नहीं ना, मेरे पास कुछ रिसोर्सेज भी तो होने चाहिए। रिसोर्सेज में आप बच्चों भी आओगे कि हाँ सर हम भी इंटरेस्टेड है, है ना। अगर समझो ना यार, एक जगह है जहां पे ऑलरेडी दस हॉस्पिटल है, वहां पे उतनी नीड भी नहीं है, मैं वहां पे जाके बोलूंगा मैं हॉस्पिटल बनाऊंगा यहाँ पे ग्यारहवां हॉस्पिटल बनाऊंगा मैं, कोई मतलब है क्या भाई? वहां पे दस हॉस्पिटल छोड़, वो पूरा एक हॉस्पिटल है उस छोटे से गांव में, वो भी पूरा नहीं होता, तू एक हॉस्पिटल और बना के क्या कर लेगा? रिसोर्सेस को वेस्ट क्यों कर रहा है, है ना। तो ये कह रहा है बाय प्लानिंग अथॉरिटी। अब बच्चा कह रहा है सर ये प्लानिंग अथॉरिटी कौन, ये वर्ड बढ़िया सा है, ये प्लानिंग अथॉरिटी कौन है? देखो दोस्तों, अपने देश में ना सिर्फ आज से नहीं, ये जो प्लानिंग कमीशन हो गई, ये प्लानिंग अथॉरिटी हो गई दोस्तों, ये नाइनटीन फिफ्टी, 1950 इंडिपेंडेंस के बाद ही, समझ लो आप, जब अपनी एक कंट्री जो है फ्रीडम मिली थी हमें, उसके कुछ सालों बाद ही एक प्लानिंग कमेटी बनाई, उसको नाम दे दिया था प्लानिंग अथॉरिटी। अब ये अथॉरिटी में ना दोस्तों पता है क्या, प्राइम मिनिस्टर ने यहाँ पे लोगों को अपॉइंट किया, पहली बात, पहला पॉइंट, प्राइम मिनिस्टर ने अपॉइंट किया किसको, प्लानिंग अथॉरिटी को, इसमें लोगों को अपॉइंट किया, ठीक है। अब प्लानिंग अथॉरिटी में सर कौन कौन होता है? हर कोई व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति, आपको कोई भी डिग्री नहीं चाहिए, आपको नॉलेज चाहिए, आपके पास स्किल्स होना चाहिए, आपके पास वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। लाइक समझो अगर आपके पास मेरे सिर्फ एक ट्वेल्थ पास सर्टिफिकेट है, लेकिन उसके साइड बाय साइड आपने इतने सारे कोर्सेज किए, आपका जो नॉलेज है ना एकदम कमेंडेबल है और कोई इसको चैलेंज नहीं कर सकता। अगर कोई ऐसा व्यक्ति होगा तभी ही हम आपको प्लानिंग अथॉरिटी का पार्ट बनाएंगे, ठीक है। देखो ऑब्वियस सा बात है, ट्वेल्थ का बच्चा तो प्लानिंग अथॉरिटी में बैठेगा नहीं। वहां पे पता है कौन होता है, आईएएस से भी कोई एकदम आईएएस वगैरह हो गई, उनके पास सिर्फ एक ही डिग्री नहीं है आईएएस। देखो कोई अगर व्यक्ति है, जैसे कोई बच्चा है यहाँ पे, देखो अपने आप को इमेजिन करना है आपको, ठीक है दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ। देखो ये एक इंसान है, ये मेरा प्यारा बच्चा है जो मुझे देख रहा है, ये आप हो, ये ये आप हो, ये कोई लड़का है, और ये अगर कोई मेरी प्यारी बच्ची जो मुझे देख रही है, ये तो वो लड़की है। आपके बाल अच्छे बनाए ना मैंने, और ये लड़का नाराज हो रहा है, रुक तेरे स्पाइक्स बनाता हूँ, ठीक है। ये आप हो, ये प्यारी लड़की, ये आप हो। समझो आपके पास पता है कितनी डिग्रीज है, आप एलएलबी हो, अरे छोड़ो यार एलएलबी कौन करता है, आप हो एलएलएम, आपने एलएलबी में भी मास्टरी कर रखी है, क्या बात। आप सीए हो, अरे क्या बात है, आप सीएस हो, भाई मान गया यार आपको, आप सीए में भी हो, क्या बनाऊं आपको और बताओ, आईआईटी, चलिए भाई आपकी आईआईटी क्रैक करवा देते हैं, और क्या करना है बताओ आप बस। तो ये जो लोग हैं ना, इनके पास कुछ इतनी अमाउंट की नॉलेज होती है, एक फील्ड में नहीं, हर फील्ड में इनके पास आइडिया है, और एक फील्ड में तो स्पेशलाइजेशन है ही भाई, इनको कोई टक्कर ही नहीं दे सकता। हमारे देश के कुछ ऐसे लोग, ऐसे लोग ये प्लानिंग अथॉरिटी में होते हैं। तो क्या हम जैसे लोग यहाँ आ सकते हैं? मे बी अभी तो नहीं, लेकिन इन फ्यूचर आप में से कितने सारे प्यारे टैलेंटेड बच्चे इस प्लानिंग अथॉरिटी में हमें देखने को मिले, है ना दोस्तों। मुझे तभी याद रखना, ठीक है, ऐसा मैसेज डालना, sir I am working at planning authority, सब आपकी वजह से ही हुआ, नहीं मतलब ऐसे झूठे तारीफ कर देना, थोड़ा अच्छा लगेगा। बाकी चलो आगे चलते हैं अभी, एंड I hope आपको Economic Planning के बारे में पता चल गया है। अब दोस्तों features of economic planning, question आता है सीधा चार मार्क के लिए, और अगर ये क्वेश्चन आ गया ना, टीचर को देखना है पहले, अपने दोस्तों को देखना है, उनको देखना है हालत, उनके मतलब सब पसीने आ रहे होंगे, कुछ कुछ नाच रहे होंगे। आपको क्या करना है, अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आ गया ना, पहले तो नाचने का है भाई, ठीक है, उसके बाद अरे टीचर के सामने नहीं नाचना, अपने मन में आपको इमेजिन कर लेना है कि आप नाच रहे हो, और उसके बाद आपको फटाफट से पेपर पे पहुंच जाना है, ठीक है। करोगे ऐसा पक्का प्रॉमिस? चलो एक फीचर्स ऑफ Economic Planning, आपको Economic Planning का मतलब समझ गया ना यार, जितने भी आपके पास रिसोर्सेस है, आपको limited amount of time, time bound, आपके पास एक घड़ी चलती रहेगी हमेशा, भाई तेरे को इतने ही समय में ये जो एक ऑब्जेक्टिव अपना ये अचीव करना है, और इस ऑब्जेक्टिव अचीव करने के लिए कुछ रिसोर्सेस लगेगा, तो रिसोर्सेस तेरे पास अवेलेबल होएगी तभी तू उस ऑब्जेक्टिव को अचीव कर पाएगा, सीधी सी बात है ना। अब आओ भाई फीचर्स ऑफ Economic Planning, अगर बाई चांस ये क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है तो सबसे पहले आपको Economic Planning को एक्सप्लेन करना है, उसके बाद सीधा लिखना है features of economic planning are as follows. Ten point है, मिनिमम एट आपको एग्जाम में लिख के आना है, जिसमें पहला जो है दोस्तों सेंट्रल प्लानिंग अथॉरिटी, ये प्लानिंग अथॉरिटी जो है ना इसकी बात कर रहा है फर्स्ट पॉइंट, ठीक है, सेंट्रल प्लानिंग अथॉरिटी। देखिए दोस्तों 1950 से जब अपना देश जो है इंडिपेंडेंस के बाद उन लोगों ने जब अपनी कमेटी बनाई, तब उस कमेटी को पता है क्या कहते थे, प्लानिंग कमीशन कहते थे। प्लानिंग कमीशन, सीधी सी बात है, ये कमेटी जिसका नाम है प्लानिंग कमीशन, इनका जो काम है अच्छे से स्टडी करना और Economic Planning पे वर्क करना अपने देश के लिए। अब अपन ने जो बात की थी कि प्लानिंग कमीशन में सर कौन कौन होता है, वही अभी हमने बात करी ना, ये सारे टैलेंटेड लोग, आप जो बच्चे हर फील्ड के एकदम टैलेंटेड आदमी हो, ये यहाँ पे प्लानिंग कमीशन में पहले काम करते थे, आज भी है, सीधी सी बात। लेकिन सर क्या ये प्लानिंग कमीशन आज भी काम करती है क्या? नहीं। 2015 में देखिए रिप्लेस्ड बाय नीति आयोग इन 2015। तो मतलब ये जो प्लानिंग कमीशन थी ये 2014 तक थी। जैसे ही 2014 एंड हो गया, प्लानिंग कमीशन को बोल दिया बाय बाय, आपकी जगह पे एक नई कमेटी आएगी जिसका नाम है नीति आयोग। ठीक है, अब नीति आयोग कौन है, क्या है, क्या कुछ इनने किया कि नहीं, कुछ अचीव कर पाए या नहीं, ये तो दोस्तों हम लेक्चर नंबर टू में देखेंगे। ठीक है, फिलहाल अभी हम फीचर्स ऑफ Economic Planning पे जाते हैं। पहला क्या है भाई, सेंट्रल प्लानिंग अथॉरिटी, लिख दोगे एग्जाम में, क्या लिखना है आपको? अर्ली अर्लियर प्लानिंग कमीशन थी, अब उसको जो है रिप्लेस कर दिया है नीति आयोग से, बस सीधा सा लिखना है आपको। चलिए भाई, अब सर्वे, सर्वे आप लेते हो, आपको पता है सर्वे, सर्वे फॉर्म आपने कभी भरा है? देखिए आपके स्कूल के बाहर कुछ ऐसे लोग होंगे जो आपको पेपर देते होंगे, अरे सुनो ना सर, ये आपने प्रोडक्ट कभी ट्राई किया है? अगर ट्राई किया है तो प्लीज इस पर थोड़ा सा सर्वे दे दो, है ना। वो सर्वे देखो यार, याद करो कुछ ऐसा कभी किया है कि नहीं, यस नो यस नो करना पड़ता है, अपने स्कूल वाले भी करवाते हैं सब, यस नो, क्या हम अच्छा पढ़ाते हैं आपको, यस नो। तो कुछ बच्चे पता है नो कर देते थे और फिर लिखते थे चेंज कर दो पूरे फैकल्टी को ही। ऐसे काफी बच्चे देखे मैंने, इनफैक्ट हमने तो, मैंने तो नहीं करा, मेरे दोस्तों ने करा है जरूर है। देखो अब सर्वे जो है इसमें आपको पता चलेगा क्या आपके पास उतने रिसोर्सेस हैं। आपने सोच तो लिया कि आपको हॉस्पिटल बनाना है, उस गांव में ही बनाना है, लेकिन भाई आपको पता है वो गांव में आप हॉस्पिटल बाद में बनाओ, पहले रोड बना दो भाई, है ना। तो आपको पता चलेगा कि आपके पास रिसोर्सेस की जरूरत है कि नहीं, रिसोर्सेस है या नहीं, ये भी आपको पता चलेगा। चलिए भाई ऑब्जेक्टिव्स, अब आपको देखो यार दोस्तों ऑब्वियसली बात है, Economic Planning जब आप करोगे तो आप कुछ सोच के करोगे, ऐसा तो नहीं ना कोई भी एरिया। आप एक बात बताओ, एक कोई एरिया है जो बहुत ही ज्यादा डेवलप्ड हो चुका है और उसके ही बाजू में एक एरिया है भाई खाली है, वो बंजर जमीन है एकदम, वहां पे लोग रहते हैं, अरे पहले उनका भी तो सोच लो, है ना। तो दोस्तों ये क्या ऑब्जेक्टिव्स, आपको एक जगह का सोचना है, लेकिन ऐसा नहीं आप बाकी पर्टिकुलर एरियाज को इग्नोर कर रहे हो, आपको सभी को साथ में लेके चलो। चलिए अब ये सब जो है ना, ये मैंने ब्लैंक इसलिए छोड़ा है क्योंकि दोस्तों आप इसमें अपने मन से लिख सकते हो, बस रेलेवेंट पॉइंट लिखना, मन से लिखो कोई बात नहीं। बस दोस्तों क्या करोगे, रेलिवेंट पॉइंट्स लिखोगे, रीजनेबल लगना चाहिए, है ना, एकदम ऐसा रेलिवेंट लगना चाहिए। आप भले टेक्स्ट बुक के बाहर का लिखो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ऐसा लगना चाहिए अरे बच्चे ने सही पॉइंट कवर किया है और ये तो टेक्स्ट बुक में भी नहीं है लेकिन ये बच्चे ने लिखा है, क्या बात, तेरे को एक मार्क एक्स्ट्रा दूंगी मैम, ऐसा चेक करती है अपना पेपर। ठीक है, तो आपको अपना जो पेपर है ना एकदम आउटकास्ट करना है सबके तरफ से, टीचर को लगे यार क्या आंसर लिखा है, चार में से चार देना चाहती हूँ, लेकिन थियोरी के पेपर्स में फुल मार्क्स नहीं मिलता है ना, तो ले थ्री एंड हाफ तो तुझे पक्का ही दूंगी। अब एक क्वेश्चन पे आपने इतना अच्छा इंप्रेशन जनरेट कर लिया है, जब मैम आपका सेकंड क्वेश्चन चेक करेगी तो वो मिनिमम से मिनिमम टू एंड हाफ तो आपको देने ही वाली है, भले ही आपका क्वेश्चन आपने ही थोड़ा सा ना रॉन्ग ही क्यों ना लिखा हो। तो ये इंप्रेशन जो है बहुत हेल्प करता है पूरे पेपर चेकिंग में। और ये ट्वेल्थ में ना दोस्तों आपको ये सब चीजों का ध्यान रखना है, ठीक है। चलो भाई, प्रायोरिटीज एंड टारगेट्स, आपकी प्रायोरिटी क्या है, क्या आपको वहां पे हॉस्पिटल की जरूरत है या फिर वहां पे एक डॉक्टर की जरूरत है। भाई तू पहले एक डॉक्टर दे दे, तू हॉस्पिटल बाद में लाइए, या फिर वहां पे एक मेडिकल शॉप ओपन कर दे यार, लोगों के पास दवाई लेने के लिए दूसरे गांव में जाना पड़ता है, तो प्लीज पहले आप वो सब कर लो, है ना। तो ये सब क्या चीजें दोस्तों आप अपने मन से लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। आपका एक जो टेक्स्ट बुक में जो आपके नोट्स प्रोवाइडेड है उसको एक बार रीड मान लो, ठीक है, रीड कर लिया उसके बाद अपने मन से लिख दो भाई, कोई दिक्कत नहीं। चलो, मोबिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेस, आपके पास जो भी रिसोर्सेस है क्या आपने उसको सही से यूज किया, और आपकी ड्यूटी बनती है पहली बात तो कि आपको उसको सही से यूज करना है। आपको कोई भी रिसोर्सेस आपके पास हो आपको उसको वेस्ट नहीं करना है। इसमें आपको ये लिखना है अपने मन से लिखो, कोई बात नहीं। प्लान पीरियड, अब देखिए दोस्तों कि नाम क्या है इसका, इकोनॉमिक प्लानिंग। अब आप प्लान कर रहे हो कि आपको कुछ तो अचीव करना है within a certain period of a time, उसको प्लानिंग कहते हैं, है ना। अब जैसे दोस्तों आपको पता है हमारा भी प्लान था कि हम इलेवेंथ के बच्चों को कॉमर्स के ना यार सारे थियोरी सब्जेक्ट्स पढ़ाएंगे, और हम लोग ने भी अपने एक टाइम लिमिट सेट की थी कि यार मार्च से पहले तो सारे लेक्चर्स अपलोड कर देंगे, सो that बच्चे लोग जो है अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर दे अच्छे से ही और कंप्लीट करके रखे। तो दोस्तों ये हमारी क्या थी, ये हमारी प्लानिंग थी, कॉमर्स प्लानिंग आप कह सकते हो इसको, बिल्कुल कह सकते हो कि नहीं, कॉमर्स प्लानिंग क्या नाम दिया है। और वैसे ही दोस्तों इकोनॉमिक प्लानिंग, आपको विद इन पीरियड में ही उस टास्क को कंप्लीट करना है। अगर आपने उस टास्क को कंप्लीट नहीं करा तो ऐसा मान लिया जाएगा भाई आपने कंप्लीट नहीं किया कुछ भी, है ना, कुछ भी मतलब आपने कोशिश अच्छी करी लेकिन अनफॉर्चुनेटली कुछ रीजंस के कारण तो वहां तक नहीं पहुंच पाए। चलिए भाई आगे, इवैल्यूएशन, सीधी सी बात है। देखो यार दोस्तों <coughs> माफ कीजिएगा, जैसे देखिए दोस्तों सेकेंड ईयर में यहाँ पे ध्यान दीजिए, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर, अरे ईयर यानी कि एक साल दो साल तीन साल, ठीक है, आपका एक बिजनेस है, आपने फर्स्ट ईयर में दोस्तों टेन परसेंट प्रॉफिट कमाया, क्या बात है, बहुत वेरी गुड यार। अब दोस्तों ये आपने कैसे कमाया, क्योंकि आपने कुछ प्लान कर रखा था और आपने प्लान भी एग्जीक्यूट अच्छे से किया, वेरी गुड यार, वेरी गुड। अब दोस्तों सेकेंड ईयर में पता है क्या हो गया, आपने टू परसेंट प्रॉफिट कमाया, इवैल्यूएशन, ये क्या हुआ, आपको अपने प्लान को, एक ही प्लान हर साल चले ऐसा जरूरी नहीं है, अकॉर्डिंगली रिक्वायर अगर वहां पे हो आपको वहां पे चेंजेस करते हुए चलना है, ठीक है। अब जैसे आपने यहाँ पे सेकेंड ईयर में आपने देखा, अरे यार मेरा प्लान जो है जो मैंने फर्स्ट ईयर में यूज किया था अच्छे से वर्कआउट नहीं करा, एक काम करता हूँ कुछ नया चेंजेस करता हूँ, मे बी वो वर्क कर जाए या मे बी नहीं वर्क कर जाए, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे चलिए आपने कुछ प्लान में चेंजेस किए, उस प्लान के चेंजेस के कारण आपको फिफ्टीन, फिफ्टीन परसेंट तक की जनरेट हो गई, तो अच्छी बात है ना।
ठीक है। तो ये सब चीजें ही इवैल्यूएशन में आती है। उसके बाद देखिए कंटिन्यूअस प्रोसेस है। आपने एक बार एक साल के लिए कोई प्लान बनाया ना, अब नेक्स्ट ईयर से आपको हर बार प्लान बनाना है, ऐसा नहीं अरे मैंने फर्स्ट ईयर में प्लान बनाया था, छोड़ना इस बार बिना प्लान किए ही काम कर लेता हूँ। क्या आप ऐसा करते हो क्या कभी? देखो ना, पॉसिबल ही नहीं है ये सब चीजें। ये सब चीजें दोस्तों आप अपने डेली लाइफ में भी देखते हो, है ना, कंटिन्यूअस प्रोसेस। कोऑर्डिनेशन, मुझे एक बात बताओ दोस्तों, आप यहाँ पे इकोनॉमिक प्लानिंग कर रहे हो, अब यहाँ पे अगर इकोनॉमिक प्लानिंग ऑफ इंडिया चल, एक second, economic planning of India है ना, इंडिया का आप इकोनॉमिक प्लानिंग करना चाहते हो दोस्तों, मुझे एक बात बताओ, क्या एक अकेला इंसान पूरे इंडिया का प्लान कर सकता है? कैसे होगा? नहीं ना, उसको सभी से गाइडेंस लेनी पड़ेगी, सबके ओपिनियन, सजेशंस, फीडबैक्स जानने होंगे, तभी वो अच्छे से इंप्लीमेंट कर पाएगा, एग्जीक्यूट कर पाएगा, नहीं कर पाएगा। क्या आप मुझे बताओ, क्या एक अकेला इंसान अपने पूरे देश का प्लान कर सकता है? नहीं ना, पॉसिबल ही नहीं है। सुन के कितना अच्छा लग रहा है, लेकिन ऐसा अगर होता तो कितना अच्छा होता, लेकिन ऐसा नहीं है, है ना। तो ये क्या है, कोऑर्डिनेशन, सबको साथ में मिलकर चलना है। आप लोगों का सोच रहे हो, बहुत अच्छी बात है। जो ये लोगों की ड्यूटी बनती है कि अब वो आपको हेल्प करे, टैक्स पे करे, है ना। टैक्स पेमेंट करेंगे तभी तो हम इकोनॉमिक प्लानिंग के जो खर्चे हैं अच्छे से यूटिलाइज कर पाएंगे ना भाई। टैक्स पे नहीं करते हो फिर कहते हो अरे यहाँ पे तो रोड ही नहीं है, रोड सही से बनती नहीं है। दोस्तों अगर तुम टैक्स पे नहीं करोगे तो यार वो रोड बनेगा कैसे? गवर्नमेंट के पास इतना पैसा कहाँ से आता है, कहाँ से आता है? मुझे एक बात बताओ, गवर्नमेंट के पास 80 से 70% जो उनकी रेवेन्यू है या उनके पास जो इनकम है खर्चा करने के लिए, ये टैक्स वाली ही इनकम है। अब बच्चे जो है, मतलब बच्चे यानी कि जो कमाते हैं पैसे वो टैक्स पे नहीं करते, आधे लोग कहाँ से आएगा भाई। चलिए फ्लेक्सिबिलिटी है, बस वही है यार, अगर आपने एक बार प्लान बनाया तो वो नेक्स्ट ईयर भी चल सके, एटलीस्ट उतना आपको मेहनत करनी है, है ना। लेकिन लेकिन ऐसा नहीं दोस्तों, एक साल प्लान बनाया मस्त, एक साल पूरा आपने देश का डेवलपमेंट कर दिया, अगले साल से आप अपने घर पे बैठे हो और बोलते हैं अरे वो प्लान बनाया था मैंने एक साल में, वही चल जाएगा, ठीक है चलिए आपने एक साल और चला लिया, फिर ऐसे 3 4 5 साल 6 7 साल निकल गए। अरे भाई आपने जो प्लान बनाया था उसको प्लान बना के 5-6 साल हो गए हैं, थोड़े चेंजेस लगे होंगे ना, अब करो ना यार चेंजेस, ऐसा क्या कर रहे हो आप तो पूरा आराम ऐसे आराम से बैठ गए। नहीं नहीं, आपको हमने प्लानिंग कमीशन का पार्ट बनाया है ना, तो आपका काम है यार प्लान करना, हर साल आपको प्लान करना है, ऐसे नहीं मतलब हर दिन आपको प्लान करना है कि आपका जो प्लान है अच्छे से एग्जीक्यूट हो रहा है या नहीं। कर दोगे भाई? चलो अभी अब नेक्स्ट कंसेप्ट जो है ना यार, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको एकदम इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, एग्जाम में ये श्योर श्योर क्वेश्चन है आता है। मतलब देखो यार कैसे अपने देश में भी अब इतने सारे कॉलेजेस है जो इलेवेंथ के बच्चों को पढ़ाते हैं, है ना, ऑब्वियस सा बात है, जहाँ पे वो एडमिशन लेते हैं इलेवेंथ के बच्चों का। अब कैसा होता है, अगर एक कॉलेज में ये क्वेश्चन आ गया ना तो नेक्स्ट कॉलेज में नहीं आएगा, पर अगर नेक्स्ट कॉलेज में ये क्वेश्चन आ गया ना तो मतलब आप समझ रहे हो कि ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है। मैं इन शॉर्ट ये कहना चाहता हूँ, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके कॉलेज वालों ने ये पेपर में नहीं डाला तो नेक्स्ट कॉलेज के पेपर में तो पक्का आने वाला है। तो मतलब ये क्वेश्चन को आप बिल्कुल मिस नहीं कर सकते, और इतना बेसिक बच्चा क्वेश्चन है ये जो दोस्तों आपको मजा आएगा पढ़ के। तैयार हो अब मेरे साथ? अब देखो यार दोस्तों, अब अपनी जो प्लानिंग कमीशन थी, प्लानिंग कमीशन पे चलो अभी।
प्लानिंग कमीशन 1950 से 2014 तक उनने काम करा है, ठीक है भाई। तो चलो अभी प्लानिंग कमीशन जो है दोस्तों देखिए 1951 में उनने कुछ प्लान किया। अब दोस्तों उनका पता है, उनने पहले से ही सोच के रखा था हम जब भी प्लान करेंगे ना तो इसे एक दो महीने के लिए, एक दो साल के लिए नहीं, हम सीधा पांच साल के लिए प्लान करेंगे। मतलब एक प्लान आएगा तो वो फाइव ईयर्स के लिए आएगा, फिर नेक्स्ट प्लान आएगा तो वो भी फाइव ईयर्स के लिए आएगा, फिर नेक्स्ट प्लान आएगा तो वो भी फाइव ईयर्स के लिए आएगा। इसके लिए इसको कहते हैं फाइव ईयर प्लान। कोई डाउट्स, कोई दिक्कत नहीं। इसको फाइव ईयर प्लान क्यों कहते हैं? अरे क्योंकि सर ऑब्वियस सा बात है, उन्होंने प्लानिंग जो की थी वो पांच पांच साल के लिए की थी, इसलिए इसको फाइव ईयर प्लान कहते हैं। अब जैसे देखिए 1951 से 56 हो गए पांच साल, 56 से 61, 61 से 66, ऐसे करते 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 दोस्तों अब ट्वेल्थ जो प्लान था इसका, ये क्या है दोस्तों, ये नंबरिंग है, ठीक है। अब दोस्तों ये जो इनका ट्वेल्थ प्लान था, ट्वेल्थ प्लान, ट्वेल्थ प्लान क्या है भाई, 2012 से 2000, 2017, इसको ये जो प्लान है ना दोस्तों, इसको बहुत इंपॉर्टेंट कहते हैं, क्योंकि ऑब्वियस सा बात है, पहली बात तो ये प्लानिंग कमीशन और ये फाइव ईयर का प्लान का लास्ट प्लान था। अरे दोस्तों अभी तो हमने जाना ना 2014 के बाद तो प्लानिंग कमीशन जो है रिप्लेस हो गई थी। ये देखिए planning commission replaced by NITI Aayog, मतलब प्लानिंग कमीशन अब तो हट गई है, है ना। प्लानिंग कमीशन के जगह पे कौन है दोस्तों, नीति आयोग। लेकिन दोस्तों 2012 में जब प्लानिंग कमीशन थी क्या, बिल्कुल थी। प्लानिंग कमीशन कब हटी, 2014 में, है ना। अब 2012 में तो दोस्तों वो लोग ने प्लान बना दिया था, 2012 का प्लान बन गया था। तब जब दोस्तों 12 में उनने प्लान बनाया था, वहां से आप पांच साल काउंट कर लो, 12, 13, 14, 15, 16, 17, है ना, ठीक है, हो रहा है 17, हो रहा है कि नहीं, 13, 14, है ना, ऑब्वियसली, चलो ठीक है पांच हो गए। अब ये जो पांच साल है 13, अरे क्या हो गया, क्या हुआ, काउंटिंग मिस्टेक हो रही है, अरे यार 13, 14, 17 तो होता ना पांच साल, ठीक है। यहाँ पे देखिए अभी, अब ये जो 2017 तक इनका एक प्लान ऑलरेडी था। अब इनको क्या पता था कि आगे जाके इनकी जो कमीशन है इनको ही हटा देंगे हम लोग, इनको तो पता नहीं था, बेचारे तो अपना प्लान बना रहे थे। इनके साथ 2014 में धोखा हो गया, इनको ही बाहर निकाल दिया, अरे हटो <laughs> तुम्हारी जगह अब कोई दूसरी कमीशन बैठेगी। अब दोस्तों इनका ने एक प्लान बनाया, पांच साल का प्लान था। ये प्लान पे अब इनका क्या कहना था आइए जानते हैं। Faster sustainable and more inclusive growth 8% इनका टारगेट था, ठीक है। ये कह रहे हैं हमें पूरे इकोनॉमी का फास्ट ग्रोथ करना है, हमारे जो टारगेट है वो है टोटल 8% अचीव करने का, एकदम क्लियर। अब एग्जाम में सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा, ट्वेल्थ ट्वेल्थ बोल रहा हूं, twelfth five year plan 2012 2017 explain, सीधा शॉर्ट नोट 4 से 8 मार्क। तैयार हो अभी? और ये ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, बहुत आसान है। अब आपकी जो दोस्तों बुक है स्टार्ट करो लिखना, ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान 2012 2017। जैसे ये एक स्लाइड होगा, आप इसको याद करोगे और लिखोगे।
फिर ये स्लाइड होगा लिखोगे, और फिर ये स्लाइड होगा लिखोगे। और दोस्तों ये इतना बेसिक, इतना इजी टॉपिक है, आपने पास्ट में दोस्तों इससे हार्ड टॉपिक को आपने लर्न किया है, कवर किया है, लेकिन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट इसलिए मैं भी थोड़े से एफर्ट्स ले रहा हूँ। बाकी स्टार्ट करें दोस्तों, क्या बोलते हो भाई? चलो ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान में सर ऐसा क्या बोला गया था जाने? चलो, ऑब्जेक्टिव ऑफ सस्टेनेबल ग्रोथ। इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था दोस्तों कि इनको सस्टेनेबल ग्रोथ चाहिए। सर सस्टेनेबल मतलब देखो, सस्टेनेबल लोग जो है ना समझ नहीं पाते। ग्रोथ तो चाहिए, आप इतना क्लियर है, ग्रोथ तो चाहिए ना। अब ये क्या है दोस्तों, देखिए ये क्या हो रहा है, ऊपर जा रहा है, ऊपर यानी ये ग्राफ बना रहा हूं, और ये ऊपर यानी कि इसे इंडिकेट करता है कि हाँ ग्रो हो रहा है। तो दोस्तों मुझे एक बात बताओ, क्या ग्राफ है यार, आपका ग्राफ तो ऐसा ऊपर ही जा रहा है, क्या ये ग्रोथ है? बच्चा कह रहा है सर बिल्कुल है। ये फर्स्ट ईयर था, ये सेकेंड ईयर था, ये थर्ड ईयर था, ये फोर्थ ईयर था, ये फाइफ्थ ईयर, फिफ्थ ईयर था। मुझे एक बात बताओ, क्या ये एक ग्रोथ है? देखो जब ऊपर जाता है तब ग्रोथ इंडिकेट करता है। हाँ सर ऊपर जा रहा है और ये तो भाई नीचे आने का नाम ही नहीं ले रहा है, सर ये ग्रोथ तो है। दोस्तों ये ग्रोथ तो है, लेकिन ये साथ ही साथ सस्टेनेबल ग्रोथ है। ये जो ग्रोथ है ये मेंटेन हो पाई। क्या ये किसी भी साल आपको ऐसा कम दिखी, नीचे दिखी? नहीं ना, मतलब ये एक बार ग्रो हुई तो ऐसा ग्रो हुई भाई कि नीचे आने का नाम ही नहीं ले रही। अब दोस्तों ये येलो वाले इस पे ध्यान देना, पहला साल आपने बहुत मस्त ग्रो किया, सेकेंड ईयर को आपने आग लगा दी, पर थर्ड ईयर आपके साथ बहुत बुरा हुआ यार, आपका जो था ऐसा ऐसे नीचे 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 आता गया। लेकिन फिर फोर्थ ईयर में दोस्तों आपने आग लगा दी और फिर उसके बाद भी फिफ्थ ईयर में आग लगा दी। मुझे एक बात बताओ, क्या ये सस्टेनेबल ग्रोथ है? फर्स्ट ईयर में ऊपर गया, सेकंड में भी ऊपर गया, लेकिन थर्ड में दोस्तों नीचे आ गया। ये ग्रोथ तो है, पूरा ओवरऑल ग्राफ देखें ग्रोथ तो सर बिल्कुल है, लेकिन क्या ये सस्टेनेबल ग्रोथ है? नहीं। सस्टेनेबल तब कहते हैं जब भाई वो नीचे आने का नाम ही नहीं ले रहा है, वो ऊपर ही जा रहा है, तब इसे अगर ऐसी ग्रोथ को अपन सस्टेनेबल कहते हैं। नो डाउट ये जो येलो वाला मार्क है ये भी ग्रोथ है, लेकिन ये सस्टेनेबल नहीं है, क्योंकि एक साल देखो भाई आपका जो ग्राफ है बहुत ज्यादा नीचे आया था, है ना। चलिए एम, इनका एम क्या था भाई? To develop agriculture, health and education, sports sector, cultural society, जो चाहे लिख दो सब चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। तो ये इनका मेन एम था। लेकिन ये तीन एग्रीकल्चर, हेल्थ, एजुकेशन, ये आपको एग्जाम में लिख के आना है। अब दोस्तों ये पता है क्या, ये इस टॉपिक का इंट्रोडक्शन है भाइयों, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। चलिए एम्प्लॉयमेंट इनको जनरेट करनी है, पर सर किस सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट जनरेट करनी है? तो वो है दोस्तों मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर सर यानी कि कैसे? देखो यार दोस्तों आपको पता है क्या, अभी अपने यहाँ पे ना एप्पल जो फोन है इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग है थोड़ी सी कम है। अब इनफैक्ट ये कि अपने यहाँ पे है ही नहीं, है ना। लेकिन अब अपने जो प्लान्स पता है क्या चल रहे कि हमारे यहाँ पे भी कोई ऑफिस ऐसा बड़ा सा फैक्ट्री वगैरह खोलो, यहाँ पे मोबाइल आप एस्टेब्लिश करो, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप यहाँ पे मोबाइल मैन्युफैक्चर करो, कोई दिक्कत नहीं। अब दोस्तों देखो यार, बाहर की कंपनी अगर अपने देश में आके उनका फैक्ट्री सब कुछ डाल के जाएगी तो दोस्तों क्या अपने देश में एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा कि नहीं? अब वो जो फैक्ट्री है क्या वो ऐसे ही चलेगी क्या? नहीं ना, उनको चलाने के लिए कुछ लोग लगेंगे और जो लोग लगेंगे वो होंगे इंडिया के, और वो इंडिया के लोग होंगे तो इससे क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी हमारे देश की। हमारे देश के लोगों को जो जॉब्स नहीं मिलने का एक बहुत बड़ा इनका एक मुद्दा था जो कहीं ना कई हद तक ऐसे सॉल्व होगी। अब दोस्तों ऐसे ही एक कंपनी नहीं, ऐसे बहुत सारी कंपनी आती है अपने यहाँ पे एस्टेब्लिश होती है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती है। चलिए भाई अब देखो क्वेश्चन अगर एग्जाम में आता है explain twelfth fifth year plan, five year plan, तब आपको ये इंट्रोडक्शन देना है तीन लाइन का, कर दोगे इतना, उसके बाद आपको सीधा ये स्टार्ट करना है, following were the targets of twelfth five year plan. मतलब ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान में इनके टारगेट क्या थे भाई, कुछ तो बताओ, कुछ तो इनने सोचा होगा कि ये ये चीजों को तो हमें टारगेट करना और इन पे हमें इंप्लीमेंट करना है। अभी इनका पहला जो टारगेट था वो था इनका इकोनॉमी का ग्रोथ, ठीक है। सेकंड टारगेट क्या था दोस्तों इनका, एक बार नेक्स्ट करते हैं। सेकंड टारगेट था पॉवर्टी एंड एम्प्लॉयमेंट, गरीबी को हटाना, जॉब्स क्रिएट करना, ठीक है सर लिख देंगे। एजुकेशन, ठीक है सर लिख देंगे। हेल्थ, ओके। इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है सर। इन्वायरमेंट के रिलेटेड कुछ काम करना। और सेवेंथ क्या है, सर्विस सेक्टर में भी डेवलपमेंट करना। तो ये इनके कुछ सेवन टारगेट्स थे। बच्चे कह रहे सर क्या हम इसके अंदर अपने मन से लिख सकते हैं क्या? देखो यार दोस्तों मन से तो आप बिल्कुल लिख सकते हो, लेकिन तब आपको टीचर चार में से एक से दो मार्क देगी। बच्चा कह रहा है सर मतलब नहीं लिख सकते इन शॉर्ट, है ना, बिल्कुल। क्योंकि दोस्तों देखो ये जो प्लान था ना इसके कुछ टारगेट्स थे और कुछ स्पेसिफिक टारगेट्स थे। अगर आप उसके अलावा कुछ और लिख दोगे ना तब टीचर फिर यहाँ पे आपके मार्क्स काटेगी। तो ये आंसर में क्या है ना, जो यहाँ पे लिखा है वही आपको एग्जाम में लिख के आना है, ना ही इससे एक्स्ट्रा ना ही इससे कम, ठीक है। अब देखो एक आप बुक जो है उसमें कुछ आपको शायद थोड़ा सा नहीं समझ में आया, मतलब थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है कुछ लोगों को, और लगता है ना सर आप आप लिखा दो ना ऐसे एक एक लाइन में तो हम याद कर लेंगे। तो मैंने आपके लिए इसको एक एक लाइन में लिखा है, आपको एग्जाम में इसको थोड़ा सा एलेबरेट कर देना, ठीक है। और बाकी ये पॉइंट्स अगर आप याद करते हो तो आपका काम जो है बहुत अच्छे से हो जाएगा। अब अपने को क्या करना है, इसको सिर्फ रीड करना है, आप समझ जाओगे। चलिए भाई इकोनॉमिक ग्रोथ में इनके क्या टारगेट्स थे, यानी कि इनके ऑब्जेक्टिव क्या आते हैं, समझ रहे हो अभी। चलो जीडीपी जो है हमारी ग्रोथ रेट उसकी 8% तक हमें अचीव करनी है, ठीक है। एग्रीकल्चर सेक्टर को 4% तक हमें ले जाना है, ठीक है। सर इसका कोई एक्सप्लेनेशन, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, आपको याद ही करना पड़ेगा। मतलब देखो इकोनॉमिक ग्रोथ जो है हमारी जीडीपी ग्रोथ हमें कितना अचीव करना है, 8%। एग्रीकल्चर कितना करना है, 4%। वापस साथ में गाओ मेरे साथ, जीडीपी 8% अचीव, एग्रीकल्चर 4% अचीव करना है, ऐसे याद करो, ठीक है। उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को भी 10% तक हमें अचीव करना है। फिर क्या है sir, more growth compare to 11th fifth year plan. मतलब कि दोस्तों देखो ये क्या है, ये ट्वेल्थ फिफ्थ ईयर प्लान है। तो इससे पहले क्या होगा, 11th fifth year plan. 11th fifth year plan में भी ऐसे ही कुछ टारगेट्स होंगे ना, इसमें आपको लिखना है कि हाँ देखो ट्वेल्थ दो ट्वेल्थ फिफ्थ ईयर प्लान है ना, हमें दोस्तों कुछ भी हो इलेवेंथ फिफ्थ ईयर प्लान से तो ज्यादा ही अचीव करना है, ठीक है। समझ लो क्या था। चलो अब देख लो, जीडीपी ग्रोथ 8% से ज्यादा, एग्रीकल्चर 4% से ज्यादा, मैन्युफैक्चरिंग 10% से ज्यादा, और जो ये तो ट्वेल्थ है, इलेवेंथ फिफ्थ ईयर प्लान से तो हमें ज्यादा ही अचीव करना है। मैं पता है क्या यहाँ पे क्यों देख रहा हूँ बार बार, ये देखो मैं यहाँ पे आता हूँ और पूरा गायब हो जाता हूँ और मेरा मुंह ही नहीं आ रहा है। ठीक है ठीक है कोई बात नहीं। चलो।
समझिए इकोनॉमिक ग्रोथ, याद करो अभी, पॉज करो, लिख कर रखो, लिख कर याद कर लो इसको अभी के अभी। जीडीपी आठ परसेंट, एग्रीकल्चर चार परसेंट, मैन्युफैक्चरिंग दस परसेंट और इलेवन प्लान से तो ज्यादा ही अचीव करना है, ठीक है, वेरी गुड। चलो बच्चों नेक्स्ट पे पॉवर्टी एंड एम्प्लॉयमेंट। देखिए दोस्तों पॉवर्टी पे भी हमने एक लेसन पढ़ा है, एम्प्लॉयमेंट पे भी हमने एक लेसन पढ़ा है, तो आपको इसका मतलब क्या होता है ये आता है। पॉवर्टी आपको क्या करना है, रेड्यूस करनी है भाई, आपको जो गरीबी है या फिर जो एम्प्लॉयमेंट है इसको रेड्यूस करनी है। एम्प्लॉयमेंट यानी कि जो अनएम्प्लॉयमेंट वाले लोग हैं ना, ऑब्वियसली, अरे तेरी जॉब है तेरे पास लाला, तेरी जॉब छीननी नहीं है तुम्हें, उनको जॉब देनी है। क्या ये यहाँ पे क्या लिखा है, reduce head count ratio of poverty by ten percent. मतलब दोस्तों जो हमारे देश की गरीबी है, अगर वो चालीस परसेंट गरीबी है ना तो चालीस परसेंट को यार बहुत ज्यादा लग रही है, प्लीज तीस परसेंट पे लाओ। ये इनका प्लान था इस प्लानिंग कमीशन का, ठीक है। फिर क्या था, 50 million new work opportunities in non farm sector. मतलब कि दोस्तों जो फार्मर तो है, आपको फार्मिंग वाले तो काम देंगे, वेरी गुड यार, आपके बिना तो हम कैसे चलेगा हमारा, लेकिन हमें सिर्फ फार्मिंग सेक्टर में ही नहीं, हमें बाकी सेक्टर्स में भी दोस्तों एम्प्लॉयमेंट देनी है। सेकेंड पॉइंट समझ गया, याद कर लो अभी। हेड काउंट रेशियो को कम करना है, ठीक है, दस परसेंट से, और क्या करनी है, एम्प्लॉयमेंट वाली वर्क अपॉर्चुनिटीज आपको क्रिएट करनी है। चलिए याद हो जाएगा। सेकंड पॉइंट पॉज कीजिए, लिखिए। अब एजुकेशन सेक्टर, हमें क्या करनी है, हमें स्कूलिंग बढ़ानी है। यानी कि दोस्तों देखिए काफी गांव होंगे वहां पे आपको पता है स्कूल ही नहीं है, और अगर स्कूल हो भी तो एक छोटा सा एक घर है, उसमें ये कोई एक टीचर है, वही बेचारा दस पंद्रह बच्चों को ऐसे नीचे पढ़ाता है, उनको सिखाता है। देखो नीचे बैठाने में कोई प्रॉब्लम नहीं, और नीचे बैठने में तो जो मजा, जो मजा है वो तो किसी चीज में नहीं है, है ना, नीचे बैठ के पढ़ने का तो अलग मजा है बाकी, लेकिन उनको थोड़ी अच्छी फैसिलिटीज दो ना, अपने देश के पार्ट है वो, उनका डेवलपमेंट करना पड़ेगा कि नहीं, अपने देश के प्यारे प्यारे बच्चे, अपने देश का फ्यूचर है वो। ऑब्वियसली उनको उतने चैलेंजेस फेस करना ही चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए, लेकिन वो अपने देश का फ्यूचर है, हमें उनको थोड़ी सी फैसिलिटी देनी पड़ेगी। तो ये गवर्नमेंट का एक प्लान था एजुकेशन सेक्टर का। हायर एजुकेशन प्रोवाइड करना, सिर्फ एजुकेशन ही नहीं, साथ में आपको कुछ स्किल्स भी सिखाना, ठीक है। काफी ऐसे बच्चे हैं जिनके पास दोस्तों उनको पता है ट्वेल्थ के बाद वो अपनी ग्रेजुएशन कर लेते हैं, लेकिन उनके पास कुछ स्किल नहीं होती। स्किल यानी कि सर ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गई तो यहाँ से स्किल्स का क्या लेते देता। अब जैसे देखिए दोस्तों, मैं अगर फ्यूचर में, अब मैं आपको भी पता है मैं कंपनी सेक्रेटरी बनने वाला हूँ, लेकिन दोस्तों मैं सिर्फ पढ़ के तो पास हो जाऊंगा, लेकिन क्या मैं कंपनी सेक्रेटरी कहना कहलाने लायक होऊंगा कि नहीं, सोचने वाली बात है ना। अरे पढ़ाई तो चलो आपने कर ली, बहुत अच्छी बात है, हर कोई नहीं कर पाता, लेकिन अब आपने पढ़ाई तो कर ली, क्या आपके पास उतना नॉलेज है? पता चला आपने सब रट्टा कर लिया, आपने पता नहीं कैसे पास हो गए आप, भगवान आपके साथ था, आपका नसीब आपके साथ था, लेकिन अब मेरे भाई आपको कंपनी सेक्रेटरी का मैंने आपको काम दिया है, आपको एक फाइल भी अपलोड नहीं करने आ रही, मुझे एक बात बताओ आप बने कैसे हो आप, है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, आपके पास स्किल्स होने चाहिए। देखो नॉलेज और स्किल्स ये ही ज्यादा मैटर करता है, डिग्री वगैरह तो सब साइड की बात है। हाँ ऑब्वियसली डिग्री अगर आपके पास होगी तो कोई आपको चैलेंज नहीं कर पाएगा, आपको क्वेश्चन नहीं कर पाएगा, आपको कोई ऐसा बोलेगा नहीं अरे तूने क्या अचीव किया है, बाहर में जा, कोई आपको ऐसे सुनाएगा भी नहीं।
क्योंकि डिग्री जो है ना ये आपको अपना ऐसा बचाव करवाता है, लेकिन आपके पास इसी चीज में ही दोस्तों आपके पास नॉलेज होगी, स्किल्स होगी, तब तो आप कुछ भी कर सकते हो आप, है ना। चलिए भाई, eliminate gender and social gap. आपको भी पता है दोस्तों आज भी कुछ ऐसे गांव है जहाँ पे लड़कियों को पढ़ाई नहीं किया देते हैं या फिर उनको काम नहीं करने देते हैं या फिर वगैरह वगैरह, आपको भी पता ही है। हमारा जो नेशन है डेवलपिंग नेशन तो है, लेकिन आज भी कुछ ऐसे एरिया है जो बहुत ही ज़्यादा बैकवर्ड है। तो हमें सिर्फ हमारे देश का अच्छा पार्ट को ही डेवलप नहीं, जो पार्ट इग्नोर हो गया है उसको भी डेवलप करना है, वहां पे भी स्कूलिंग लानी है, ठीक है, वगैरह वगैरह। अब यहाँ पे ये सेकंड एंड थर्ड पॉइंट एक बार रिवाइज कर लो, साथ में पॉज करके लिख लो। चलो भाई, हेल्थ सेक्टर को भी हमें बढ़ाना है। ये क्या करना है, रिड्यूस करना है फर्टिलिटी रेट टू 2.1%, ठीक है। चलिए देखिए अब दोस्तों इसी के साथ हमने यहाँ पे चार पॉइंट कवर कर लिए। आज के लेक्चर का लास्ट स्लाइड जो कि बहुत ही ज्यादा आसान है, ये आंसर को आपको यहाँ पे याद करना है भाई, ठीक है, मेरे साथ साथ। चलिए पांचवा क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर। बच्चा जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या क्या आता है वैसे तो यार दोस्तों इंफ्रास्ट्रक्चर एक बहुत बड़ा टर्म है, इसमें आप सारे वो बिल्डिंग वगैरह आ जाती है। जैसे आपने एक रोड, अब रोड बनाने के लिए पैसे तो लगेगा ना भाई, तो आपने रोड बनाने के लिए पैसे दिए, आपने क्या करा, इन्वेस्ट करा। यहाँ पे दोस्तों आपको बिल्डिंग बनानी थी, आपने बिल्डिंग बनाने के लिए इन्वेस्टमेंट करी। स्कूल के लिए, स्कूल के लिए आपने इन्वेस्टमेंट कर दी, आपने हॉस्पिटल वगैरह के लिए इन्वेस्टमेंट कर दी। तो ये सब क्या है, ये सब, ये सारे चीजें किसमें आते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में, ठीक है। क्या है भाई, इन्वेस्टमेंट को अपने को इंक्रीज करना है किससे, 9% से। लाइक अगर पिछले बार 8% तक की इंक्रीज हुई थी तो इस बार जो टारगेट है 9% का टारगेट है। टीवी एंड रोड, क्या बोल रहा हूं मैं, TV and telephone up to 70%। जो दोस्तों आपको भी पता ही होगा आज काफी घरों में टीवी है, आज तो सबके पास ही है खैर, लेकिन एक ऐसा जमाना था जहाँ पे जिसके पास भी टीवी होती थी उसको भाई भगवान समझते थे, अरे क्या पैसा हो तो ऐसा, इसके घर में टीवी है भाई, चलो देखने इसके घर पे मैच देखते हैं, है ना। आपके जो पेरेंट्स होंगे या आपके ग्रैंड पेरेंट्स होंगे उनको पूछना कि उनके पास टीवी था कि नहीं। पेरेंट्स के पास तो आपके होंगे ही, आप मतलब छोटे बच्चे ऑब्वियसली आपने एक वो एरा नहीं देखा है, लेकिन जो आपके ग्रैंड पेरेंट्स है शायद उनको ये चीज़ें कनेक्ट कर सकती है। क्या उनके पास टेलीफोन हुआ करता था जब वो एकदम छोटे थे? नहीं होगा ऑब्वियसली, लेकिन मतलब उनके पेरेंट्स के पास भी, या फिर क्या उन्होंने कभी टीवी में मैच देखा है किसी और के यहाँ पे जाके? अब ये जो फैसिलिटीज है आज आपको इतनी आसान क्यों लग रही है, क्योंकि आज आज तो हर सभी के पास एक मोबाइल फोन है जिसमें आपके पास ओटीटी प्लेटफॉर्म है। अब वहां पे क्या करते हो, जाके चेक करते हो, सीरीज वगैरह देखते हो, मैच वगैरह देखते हो, ये कितना आसान हो गया आज। लेकिन ये पहले जो है ना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल वाली चीजें हुआ करती थी, ठीक है। और ये हर किसी के पास नहीं होती थी, जो एकदम ऐसे हायर क्लास हो गया, एकदम रिच, पैसा ही पैसा है, मतलब ऐसे लोगों के पास होती थी। चलिए अभी रोड्स कनेक्शन, काफी लोग जो है, जो है गांव जो है वहां पे रोड्स की बहुत कमी है, रोड है ही नहीं, कमी छोड़ो, है ना, तो वहां पे अपने को रोड क्रिएट करनी है। ये इनका एक फिफ्थ टारगेट का एक ऑब्जेक्टिव था।
चलिए भाई इन्वायरमेंट अब जो है यार, देखो यार इन्वायरमेंट के बिना तो हम कुछ नहीं है। इन्वायरमेंट में आपका पूरा नेचर वगैरह आ जाता है, ठीक है। अब आप जो भी आपने यहाँ पे अचीव किया है, अब ये सब किया है आपने इन्वायरमेंट की वजह से, है ना यार। इन्वायरमेंट है अपने को क्या दे रहा है, वाटर दे रहा है, एयर दे रहा है, ये सब क्या है यार, ये इन्वायरमेंट है, तो इसका भी एक हिस्सा है। हमें भी एक ग्रीनरी एरिया को डेवलप करना चाहिए। तो इनका ये एक और टारगेट था कि इंक्रीज करना है आपको ग्रीन कवर रीजन्स को, जितना भी है, मतलब जहाँ पे बंजर जमीन है, अरे यहाँ पे आप पेड़ उगाओ, ट्रीज उगाओ, सो that ये एरिया जो है एकदम मस्त सा लगे, है ना। एक वाइल्ड एनिमल्स के लिए एक उनका घर बना दो यार, उनके लिए इन शॉर्ट कहना चाहता है। सर्विस वाले सेक्टर की भी कुछ बात कर रहा है, जिसमें देखिए बैंकिंग सर्विसेज जो है 90% तक आपको बढ़ानी है। बैंक सेक्टर को आपको एनकरेज करना है कि आप लोगों को लोन प्रोवाइड करो जो बिजनेस करना चाहता है या फिर पढ़ाई करना चाहता है, बाहर देश में जाके पढ़ाई करना चाहता है, एजुकेशन के उसको लोन चाहिए, कार लोन चाहिए, होम लोन चाहिए, सेफ्टी लोन चाहिए या फिर हेल्थ के लिए ही कुछ लोन चाहिए, उसको प्रोवाइड करो, है ना। तो ये इनका कुछ टारगेट था और मेनी अदर मेजर रीजंस। चलिए दोस्तों, तो देखिए इसी के साथ हमने twelfth fifth year plan complete किया। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। अगर आपके टर्म एग्जाम है, टर्म एग्जाम में ये मिल जाएगा। अगर आपके यूनिट में एग्जाम में भी ये पॉइंट, यूनिट तो होता नहीं शायद, और होता भी है तो फिर पूरा ही होता है ना, तो अगर यूनिट में भी आ जाए या फिर कोई क्लास टेस्ट में भी आ जाए तो ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। पूरे टेंथ लेसन का अगर कोई क्वेश्चन मैं बोलूंगा जो आपको कोई भी हालत में स्किप नहीं करना है, है ना, तो वो ये एक क्वेश्चन है, ठीक है। कर लोगे पक्का याद से? मुझे दोस्तों कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको पढ़ाई करके मजा आया कि नहीं, क्या हम सिखा पाए कि नहीं। एंड I hope हम जो भी चाहते थे सब कुछ अच्छे से डिलीवर हो चुका है मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे प्यारी बहनों। अब आपकी क्या ड्यूटी बनती है? पहली बात तो ये, अरे यार मैं गाना नहीं गा रहा हूँ, वो हनी सिंह का गाना नहीं था क्या? पहली बात तो ये, चलिए बाद में रैप करेंगे अपन। ये हमारा इंस्टाग्राम आईडी है दोस्तों, आप यहाँ पे जाके फॉलो वगैरह कर सकते हो, यहाँ पे जाके प्यार बांट दो। हमारे चैनल को भी आपको सब्सक्राइब करना है, मुझे पता है आपने सभी ने कर दिया है। एक बच्चा कह रहा है सर नहीं किया था, अरे तो अभी कर देना मेरे भाई, आपको समझ में आ गया ना, अच्छे से समझ में आया तब आपको सब्सक्राइब करना है, ठीक है। डाउट्स वगैरह यहाँ पे, प्यार वगैरह कमेंट सेक्शन में दोस्तों के साथ शेयर कर दो, सारे इलेवेंथ के बच्चों के साथ, सारे छोटे भाइयों बहनों के साथ सबको शेयर कर दो और बोलो भाई लाइक कर दे। और अगर तूने सर को सब्सक्राइब नहीं करा, सर को सर को फॉलो नहीं करा है तो जाके कर दो। बाकी हमारे सारे फैकल्टी टीचर्स को भी आपको जाके फॉलो करना है, ठीक है। और दोस्तों इंस्टाग्राम पे ना अपने चैनल का भी पेज है, पता है कि नहीं, या पहली बार सुन रहे हो तो जाके फॉलो करो वहां पे भी, मतलब सबको ऐसे फॉलो कर दो, ठीक है। बस आपसे इतनी सी रिक्वेस्ट है। चलो दोस्तों इस लेक्चर को अपन यहाँ पे एंड करते हैं और लेसन नंबर टेन का लेक्चर नंबर टू में हम हमारी इकोनॉमिक्स की जर्नी को खत्म करेंगे, ठीक है। बहुत अच्छा लगा आप सभी को पढ़ा के, आप सभी के साथ ये जर्नी जो है मैं चाहूंगा और आगे जाए। खैर फिलहाल इकोनॉमिक्स तो यहीं तक ले जा रहा है हमें, तो चलो भाई फिलहाल इस लेक्चर को अपन यहाँ पे एंड करते हैं।